राजस्तान के अंदर आज भी आंदी का दौर जारी रहेगा जिसमें आप सभी कोदादे की मौसम शुष्क बना रहेगा और मौसम शुष्क के साथ में आज तापमान के अंदर हल्की गिरावट भी दर्ज की जाएगी राजस्तान की कई शेत्रों के अंदर हल्की बुंदाबांदी होने की संभावना है तो वहीं बातचीत करें तो बुंदाबांदी के साथ में अब राजस्तान के अंदर धूल भरे आंदी भी चलने की संभावना जटाई गई है कहां कहां पर ये संभावना जटाई गई हैं सिर्थ दिखाते हैं अमारे स्पूर्ट में राजिस्तान में आंधी का दौर सुमवार को भी जारी रहेगा और इस दौरान पश्चिमी राजिस्तान के कुछ जिलों में धूल के साथ आंधी आएगी हालकि बाकी जगे मौसम शुष्क रहेगा और मौसम विज्ञान केंद्र जैपुर के अनुसार सुमवार को पूरी राजिस्तान में मौसम सामान ने रहेगा पर पश्चिमी राजिस्तान के बीकनिर और जोदपुर संभाग में धूल से बरी आंधी की आशंकाए हैं जहां हवाओं की रफ्तार 30-40 किलोमेटर प्रती गंटे की हो सकती है इधर मौसम विज्ञान केंद्र ने पिछले कुछ दिनों की बरसाथ की वज़े से गर्मी से मिली राहत भी खत्म होने के संकेत दे दी हैं मौसम विख्भाग के अनुसार आने वाले करीब एक सब्ता तक प्रदेश में मौरिश के आसार नहीं है ऐसे में प्रदेश में तापमान के साथ तपन भी बढ़ेगी जिसका असर पश्यमी राहिस्तान में जादा रहेगा यहाँ पर आगामी तीन दिनों में तीन डिगरी तक तापमान बढ़ने के साथ लूक आसर भी देखने को मिल रहा है